यदि प्यासे को ठंडा पानी मिल जाए तो उसके लिए गर्मी से रहाद के लिए सबसे बड़ा वर्दान साबित हो रहा है चलचुलाती गर्मी में उतरपरदेश भारत स्काउट गाइड द्वारा शोहर की आने एक इस्थानों पर ठंडा पानी रहागीरों को पलाने के लिए कैम्प आयोजित किये जाते हैं जिसमें ठंडे पानी की माधियम से सभी रहागीरों को प्यास बुचाने के लिए कैम पायोचित किये गए जिसमें सभी स्काउट गाइट के सदस्यों द्वारा रोडवेज मुरादबार पर आने वाली यात्री और रहागीरों को ठंडा पानी प्लाया गया इस शिविर के समापन पर जिलाओधिकारी मानुवेंद्री सिंग ने पहुंच कर सभी बच्चों की जम कर सरहना की रोडवेज बस अड़े पर भारत स्काउट गाइट की चल रहे निशुलक जल सेवा शिविर का शुकरवार को समापन हो गया समापन कारुकरम में मुक्यातिती की रूप में पहुंचे जलाओधिकारी मानुवेंद्री सिंग ने भारत स्काउट गाइट संस्था मुरादबाद की 21 दिवसी इनिशुलक जल सेवा शिविर के समापन कारुकरम में स्काउट गाइट को सफल जीवन जीने के लिए मानप सेवा करनी का मूल मंद्र दिया जिलाओधिकारी मुरादबाद ने स्काउट गाइट के रोडवेंस बस स्टेंट पर चल रहे जल सेवा शिविर में उपस्तित सभी स्काउट गाइट, स्काउट मास्टर, कायड कैप्टन से आगुरे किया कि सभी अपने जीवन में समाज की सेवा के लिए समय अविश्य निकाले जिससे दूसरों की सहायता करने की आदत बन सके इस दौरां सिटी मजिस्टरेट चिंशुक सिंग ने कहा कि हम सभी को एंद दूसरे का सम्मान करते हुए समाज सेवा करने चाहिए और समाज में समरस्ता लानी चाहिए वहीं जिला स्काउट कमिशनर डॉक्टर हिमान शुय आदव जिला सचीव डॉक्टर सुरेंद्र वर्मा ने सभी स्काउट गाइड से देश के श्रेष्ट नाग्रिक बन्विक अप्रम लिया। जल सिविर का संचालन जिला संघटा नायूत गौरब सक्सेना ने किया। हमारे विविन विद्यालों के स्काउट गाइड होने प्रति दिन दोदो टोलियों ने यहां पर रागीरों को जल पिलाया। और जब भी हमने यहां पर आकर कर नेरी च्टक करा हमने देखा कि सभी स्कावड गाउड हमें बड़े उत्सा के साथ जलपान सिविर में अपना सयोग किया आज जिलादिकारी महोदै जी द्वारा इस सिविर का समापन किया गया सभी पदादिकारियों ने इसमें सहयोग किया हमारे विभिन विद्ध्यालयों के स्काउट गाड़ों के द्वारा इसमें सहयोग किया गया हमारे बेसिक से सिरी संजय जी ने इसमें सहयोग किया और विशेश योगिदान हमारे हमारे स्काउट गाइड के सच्चिव त्रीश्रुईंद बर्मा जी ने और हमारे बीओसी गौरब जी ने बहुत अधिक सहयोग दिया इसके साथ ही हमारे बहुत सारे जो काउंसलर हैं स्काउट के सम्मनित नों ने अपना सहयोग दिया हम उम्मीद करते हैं कि इन चात्रों से कि यह ऐसे जब भी समय आएं ऐसे मौके आएं अपना समाज के लिए योगदाना वाज़ाएं